सोलह शिव सोमवार सत्रह हजार योग प्रचंड विजय। यूपी अनुदेशक शिक्षक सरकार के वकील का पक्ष हुआ कमजोर, देना होगा अनुदेशकों को हक। अनुदेशकों को सत्रह हजार मानदेय नौ परसेंट ब्याज देने के मामले की डेट सोलह को होगी सुनवाई, यानी कल। राष्ट्र निर्माताओं को हक मिलना चाहिए। अनुदेशक शिक्षकों को दस साल बाद मिल सकता है पूर्ण न्याय हो नियमितीकरण, यही मांग है। अन्य राज्यों की तरह शिक्षक का पूर्ण दर्जा दिया जाए अनुदेशक शिक्षकों को। नमस्कार, आप देख रहे हैं anudeshaknews. शुरू करते हैं आज की पूरी रिपोर्ट। Welcome back साथियों, एनवीटी ब्यूरो प्रयागराज से ये समाचार पत्र में न्यूज़ लगी हुई थी। प्रदेश के उच्च प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत अनुदेशकों को सत्रह हज़ार मानदेय दिए जाने को लेकर हाई कोर्ट की सिंगल बेंच के फैसले को राज्य सरकार ने विशेष अपील में चुनौती दी है। सरकार की विशेष अपील पर गुरुवार को चीफ जस्टिस राजेश बिंदल और जस्टिस जे जे मुनीर की डिवीजन बेंच में सुनवाई हुई। याचियों की ओर से अधिवक्ता दुर्गा तिवारी एवं सुप्रीम कोर्ट से आए वकील डॉक्टर ए पी सिंह ने अनुदेशकों का पक्ष रखा। अधिवक्ताओं ने कोर्ट में दलील पेश की, अनुदेशकों को सत्रह हजार मानदेय दिए जाना चाहिए। केंद्र सरकार ने भी दो हज़ार सत्रह में सत्रह हजार मानदेय देने का आदेश दिया था। यूपी सरकार ने इस आदेश का पालन नहीं किया। वहीं राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता एल पी मिश्रा ने पक्ष रखा। उन्होंने कहा कि भारत सरकार की ओर से पूरा फंड नहीं दिया गया है। इस पर हाई कोर्ट ने कहा कि अगर केंद्र ने बजट नहीं दिया तो राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट क्यों गई। कोर्ट ने लगभग एक घंटे तक दोनों पक्षों की बहस सुनने के बाद सोलह मई को दोबारा मामले की सुनवाई का आदेश दिया है। गौरतलब है कि प्रदेश में लगभग सत्ताईस हज़ार अनुदेशकों का मानदेय दो हज़ार सत्रह में केंद्र सरकार ने बढ़ाकर सत्रह हज़ार रुपये कर दिया था, जिसको यूपी सरकार ने लागू नहीं किया है। मानदेय बढ़ाने की मांग को लेकर अनुदेशकों ने हाई कोर्ट में रिट दाखिल की थी, जिस पर सुनवाई करते हुए तीन जुलाई दो हज़ार उन्नीस को जस्टिस राजेश चौहान की सिंगल बेंच ने अनुदेशकों को दो हज़ार सत्रह में ही सत्रह हज़ार मानदेय और वो भी नौ परसेंट ब्याज के साथ देने का आदेश दिया था। इस फैसले के खिलाफ राज्य सरकार ने विशेष अपील दाखिल की है। विवेक सिंह और आशुतोष शुक्ला की ओर से याचिका दाखिल की गई थी, जिस पर सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ राज्य सरकार ने विशेष अपील दायर की है। यानी कि अब कल सुनवाई है, यानी कि सोलह मई को अनुदेशक मानदेय सत्रह हज़ार नौ परसेंट ब्याज की सुनवाई है। देखते हैं कि क्या होता है, अनुदेशकों को किस हद तक और कैसे विजय प्राप्त होगी? क्या दुर्गा तिवारी और doctor AP Singh supreme court के वकील जो हैं उनकी बात को सम्मान करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट अनुदेशकों के पक्ष में फैसला सुनाएगा? ये तो वक्त बताएगा। साथ ही ये थी अब तक की खास खबर। इसी उम्मीद के साथ आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं कि कल आपका फैसला आपके पक्ष में आए, आपको विजय प्राप्त हो और आपका मानदेय सत्तर हज़ार नौ परसेंट ब्याज के मिलने के साथ ही अन्य सरकार, अन्य राज्य सरकारों की तरह आपको भी नियमितीकरण दिया जाए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।